तो गाइस जैसे कि आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था जिंग्यो को उनकी लोकेशन का पता चल चुका है और जिंग्यो आगे बढ़ के इनके ऊपर अटैक कर देता है। तो अब आगे। उनमें से एक बंदा कहने लगता है, अरे ये तो वही पहले वाले लोग हैं और ये लोग काफ़ी ज़्यादा टफ हैं तो ज़रा संभाल कर दिखाया जाता है। वो लोग फैसला करते हैं कि आधे लोग डडल को लेकर अंदर जाएँगे और आधे लोग गार्ड करेंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही होता है, कुछ लोग डडल को लेकर अंदर चले जाते हैं और कह रहे होते हैं जल्दी से दरवाज़ा लगा दो। तो एक बंदा फटाक से दरवाजे को लॉक कर देता है। बाकी के बंदे उन लोगों से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। जैसे ही जिंग्यू करीब आता है, उनमें से एक बंदा डंडा चलाते हुए कहता है, डडल हमारी है, तुम उसे कहीं पर नहीं ले जा सकते। और साथ ही वो जिंग्यू के ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन जिंग्यू झुकते हुए बच जाता है और फटाक से उसके चेहरे पे एक जोरदार मुक्का मार देता है। और हैंसंग भी यहाँ पर एक और डाउन करके जिंग्यू की हेल्प कर रहा होता है। बाकी के बाकी के दो ये देखकर घबरा जाते हैं। जिंग्यू की नज़र दरवाजे पर पड़ती है, दरवाजे पर ताला लगा होता है। जिंग्यू चिल्लाते हुए कहता है, जल्दी से चाबी मेरे को दो। वो बंदा कह रहा होता है, इतना घमंडी होने की जरूरत नहीं है, you little high schooler, ऐसा लगता है कि तुम थोड़ी बहुत फाइट करना जानते हो, लेकिन मेरे को भी थोड़ी बहुत मार्शल आर्ट आती है। और यहाँ पर हैंसंग का सामना उसी बड़े से बंदे के साथ हो रहा होता है, उसके हाथ में पाना होता है। वो कह रहा होता है, पहले तो मेरे को इसलिए मार पाए थे क्योंकि मेरा ध्यान नहीं था, लेकिन अब तुम्हारा कोई चांस नहीं है। और साथ ही वो पाने से उसके ऊपर अटैक कर देता है कि अभी हैंसंग उसकी छाती पे एक ज़ोरदार मुक्का मार देता है, उसे डैमेज लगता है, उसके नाक से खून निकलना शुरू हो जाता है। और वो कुछ कहता है, इससे पहले ही हैंसंग उसके सीने में एक ज़ोरदार लात मार देता है। वो फिर किसी दूर की तरफ बढ़ते हुए चला जाता है, लेकिन वो इस बार खुद को संभाल लेता है। वो घसीटते हुए बस पीछे की तरफ आया हुआ रहता है। ये देखकर हैंसंग बहुत तेज़ी से आगे बढ़ता है और उसकी पसलियों में एक ज़ोरदार लात मार देता है। उस बंदे की हालत बेकार। और जिंग्यू उस टोपी वाले बंदे से कह रहा होता है, मैंने कहा ना जल्दी से चाबी मुझे दे। और वो बंदा कहता है, क्या तू मरना चाहता है? फाइन, आ जा। कि तभी एक नीचे पड़ा हुआ बंदा जिंगू का पाँव पकड़ लेता है, कह रहा होता है डडल तो हमारी होगी। जिंगू कह रहा होता है मुझे छोड़ के। इतने में वो बंदा फटाक से जिंगू को पकड़ के नीचे गिरा देता है और बोल रहा होता है, इस मूव को टेकल बोलते हैं बच्चे, अब तेरा काम तमाम। और वो जिंगू के ऊपर पंचेस की बारिश कर देता है। और वो बंदा कहता है, क्या तुम ब्लॉक कर रहे हो तो क्या हुआ, आज मैं तुमको बहुत बुरी तरह से पीटने वाला हूँ और एक अच्छा सबक सिखाऊंगा। और जिंगू उसके पंचेस को ध्यान से देख रहा होता है कि तभी वो मौका देखकर उसके हाथ को पकड़कर फटाक से लॉक लगा देता है और जोर से खींचता है। वो बंदा जोर से चिल्लाना शुरू कर देता है, उसे बेहद ही दर्द हो रहा होता है कि तभी वो बंदा उठ के खड़ा हो जाता है और जिंगू के ऊपर रोड से अटैक कर देता है, लेकिन जिंगू टाइम रहते साइड में होकर बच जाता है। वो बंदा कहता है, तुझे क्या लगता है कि तू बच जाएगा? और वो फिर कैसे जिंगू के ऊपर अटैक करता है और इस बार जिंगू बच नहीं पाता, उसको डायरेक्ट हिट लगती है बहुत जोरदार। जिंगू अपना सर पकड़ लेता है। वो, वो बंदा खुश होते हुए कह रहा होता है, इस बार मैं तेरे सिर के ऊपर निशाना लगाऊंगा बच्चे। कि तभी म्यूंग उसकी तरफ कुछ फेंक के मार देता है, उसका ध्यान म्यूंग की तरफ चला जाता है। कह रहा होता है you little. म्यूंग भी आगे से लकड़ी पकड़ के तैयार हो जाता है। कह रहा होता है, आखिर तुम एक बच्चे के ऊपर इस तरह से वेपन से कैसे अटैक कर सकते हो, तुम लोग तो वाकई में पागल हो एक नंबर के। और वो बंदा स्टाइल से म्यूंग की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है। कह रहा होता है, आखिर तू ये क्या बकवास कर रहा है, हाँ जल्दी से यहाँ पर आ, मैं तेरे को बहुत बुरी तरह से पीटने वाला हूँ।
और वो म्यूंग को डराने की कोशिश करता है, कह रहा होता है, बास्टर्ड, मैंने कहा ना जल्दी से यहाँ पर आओ। और वो म्यूंग के करीब बढ़ने लगता है कि तभी यहाँ पर हैंसंग आ जाता है, उसको एक जोरदार कहनी मारता है, वो वहीं नॉकआउट होकर गिर जाता है। नॉकआउट तो नहीं हुआ होता, बस गिर जाता है। वो टोपी वाला बंदा कहता है, मैंने कहा था ना ये लोग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। वो टोपी वाला फटाक से गाड़ी के अंदर जाके बैठने लगता है। चश्मे वाला कहता है, मोटे सर इन लोगों को होल्ड कर। और वो लोग गाड़ी के अंदर जाकर बैठ जाते हैं और गाड़ी स्टार्ट कर कर वहाँ से जाने लगते हैं। हैंसंग कह रहा होता है, अरे उस बंदे के पास ही तो चाबी है। चिंग्यू देखता है गाड़ी की तरफ और फिर वो फटाक से उठ के गाड़ी की तरफ भागना शुरू कर देता है और जैसे उसे मौका मिलता है वो फटाक से जंप कर जाता है और ड्राइवर का ध्यान जाता है जिंग्यू की तरफ। जिंग्यू उसको एक जोरदार लात मार देता है गाड़ी में से ही, उसकी लात कांच तोड़ते हुए उसके चेहरे पर जा लगती है। और फिर क्या था, गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और जिंग्यू का पैर गाड़ी में फंसा रहता है तो वो भी गाड़ी के साथ साथ जाने लगता है। म्यूंग देख रहा होता है गाड़ी एक रेत के ढेर से ठुक जाती है तो जिंग्यू आगे फेंक के नीचे गिर जाता है कि तभी म्यूंग को अंदर से आवाज़ आती है, जल्दी से डडल को वहाँ पर लेकर चलो। म्यूंग का ध्यान नीचे डले एक पाने और लोहे की पाइप पर जाता है। वो फटाक से उन दोनों को आपस में जोड़ता है और ताले में फंसा के ताला तोड़ने की कोशिश करने लगता है। वो अपनी तरफ से पूरी ताकत लगाता है चिल्लाते हुए और वो एंड में गिर जाता है, लेकिन उसने ताला तोड़ दिया होता है। वो बोलता है, ओह लगता है कि ये वर्क कर गया, और साथ ही फिर वो दरवाज़ा खोल देता है। सभी लोग कहने लगते हैं, अरे दरवाज़ा ओपन हो गया। और इसी मोमेंट पर डडल की मम्मी भी आ जाती हैं। पीछे से डडल की मम्मी की एक गाड़ी आ रही है और म्यूंग अंदर आ जाता है। एक बंदा कह रहा होता है, आखिर इन बंदों की प्रॉब्लम क्या है। वो चश्मे वाला कहता है, लगता है कि उन लोगों को डर ही नहीं लगता, रो, रोको इसे। म्यूंग कहता है, यहाँ पर ऑलरेडी पुलिस आने वाली है तो बेहतर होगा कि तुम लोग हार मान लो। और वो फटाक से पीछे की तरफ देखता है, उसे तवा रखा हुआ दिखता है तो वो फटाक से तवा ही उठा लेता है हाथ में और तैयार हो जाता है। वो लोग भी आगे से वेपन उठा लेते हैं। एक बंदा स्टाइल से बल्ले को कंधे के ऊपर रख के कह रहा होता है, कम ऑन बास्टर्ड, क्या हुआ, आना यहाँ पर। वो चश्मे वाला कह रहा होता है, आप लोग इसको डाउन करेंगे और फिर डडल को लेकर यहाँ से भाग जाएंगे। म्यूंग यहाँ पर थोड़ा घबराया हुआ रहता है कि तभी डडल की मम्मी गाड़ी से निकलती हैं और म्यूंग को आवाज़ देती हैं और वहाँ दूसरी तरफ वो लोग गाड़ी स्टार्ट करके भागने की कोशिश में रहते हैं। कह रहे होते हैं, अरे जल्दी से स्टार्ट हो जा। कि तभी जिंग्यू ड्राइवर का कॉलर पकड़ लेता है और गुस्से के साथ कहता है, मेरे को चाबी दे। जबकि दूसरी तरफ वो लोग तो अंदर भी आ चुके हैं और बेचारा जिंग्यू बाहर अभी भी मेहनत कर रहा है। डडल की मम्मी कह रही होती है, अरे डडल वहाँ पर है। डडल के डैड भी कह रहे होते हैं, अरे मेरी बेटी। म्यूंग कहता है, आप लोग पीछे रहिए, ये खतरनाक है। कि तभी डडल की मम्मी की नजर डडल के ऊपर पड़ती है और डडल की ऐसी हालत को देखकर वो बेचारी बहुत ज्यादा घबरा जाती है। टोपी वाला बंदा कहता है, गॉड डैम it, लगता है कि सब कुछ गलत हो गया। चश्मे वाला कह रहा होता है, ये लोग तो उसके पेरेंट्स हैं, मतलब कि ये बात सच है कि पुलिस भी यहीं आसपास है। डडल की मम्मी को काफी शौक लगता है। डडल की मम्मी वहीं पर लड़खड़ा के गिरते जाते हैं, जबकि डैड भी काफी ज्यादा सदमे में खड़ा होता है। यूं कहता है, आप लोग पीछे ही रहेगा रहिएगा। डैड कहता है, हो नो हमारी बेटी। उनमें से एक बंदा बल्ला दिखाते हुए कहता है, बच्चे यहाँ पर आ, अगर तुम लोगों ने हमारे रास्ते में आने की कोशिश की तो मैं तुम सभी लोगों को मार डालूंगा।
अगर दम है तो यहाँ पर मरना चाहता है तो आ जा। जबकि डडल की मम्मी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती हैं और साथ ही दुखी भी। अपने हस्बैंड से कह रही होती है, हनी ज़रा देखो हमारी बेटी की तरफ, मैं इन लोगों को बिल्कुल भी माफ़ नहीं कर सकती, मैं इनको मारना चाहती हूँ। हनी अगर तुमने कुछ भी यहाँ पर करा तो फिर तुम काम नहीं कर पाओगे, लेकिन मैं सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार हूँ, मैं हमें सपोर्ट करूँगी, तो आगे बढ़ो और इन कमीनों को एक अच्छा सबक सिखाओ और हमारी बेटी को वापस लेकर आओ। अपनी वाइफ की बात सुनने के बाद डडल का डैड बोलता है ठीक है, और आगे की तरफ बढ़ता है अपने आंसू पोंछते हुए। म्यूंग चिल्लाते हुए कहता है सर वहाँ पर मत जाइए। वो बंदा आगे से बल्ले से अटैक करने लगता है, कह रहा होता है you old bastard, तेरे को क्या लगता है कि मैं तेरे ऊपर इसे जाऊँगा जस्ट because क्योंकि तू डडल का डैड है। हाँ, और फिर वो बंदा भी अपने बल्ले के साथ तेज़ी से आगे बढ़ता है डैड के ऊपर अटैक करने के लिए। म्यूंग कह रहा होता है पीछे हट जाइए सर, और वो बंदा चलाते हुए कह रहा होता है मैं उन सभी लोगों को मार डालूंगा जो भी हमारे डडल को हमसे दूर ले जाएंगे। और वो बल्ले के साथ उनको ऊपर अटैक करने के लिए तेज़ी से आगे बढ़ता है कि तभी डडल के डैड मोमेंटम दिखाते हुए फटाक से उसके करीब पहुंच जाते हैं और अपनी किक चला देते हैं उसके ऊपर, एक ही किक और वो बंदा नॉकआउट हो जाता है। ये देखकर म्यूंग का मुंह खुला रह जाता है। डर्डल के डैड ने बस एक स्ट्राइक के साथ उस बंदे को नॉकआउट कर दिया होता है। वो बंदा दिन पर पड़ा धूल चाट रहा होता है। ये देखकर वो दूसरा बंदा भी चौंक जाता है। डर्डल के डैड फटाक से फाइटिंग एक्शन लेकर खड़े हो जाते हैं। वो टोपी वाला बंदा कहता है ऐसा लगता है कि तू बहुत ज़्यादा एक्शन मूवीज देखता है, you old bastard, तेरे को क्या लगता है कि तू स्पोर्ट्स के साथ क्या कर लेगा। और साथ ही वो अपने लकड़े के साथ अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन डर्डल का डैड फटाक से उसके पेट में एक जोरदार किक दे मारता है। और फिर साथ ही कहानी थोड़ी फ्लैशबैक में चली जाती है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि डर्डल का डैड भी असल में एक टाइकेंडो चैंपियन रह चुका है। जब डर्डल छोटी थी तो वो अपने डैड की फ़ोटो देखा करती थी। डर्डल बोलती है कि ये मेरे डैड हैं, ये तो टोटली डिफरेंट नजर आ रहे हैं, डैडी क्या एक टाइकेंडो फाइटर थे। डर्डल की मम्मी बताती है ये फोटो उस ज़माने की है जब तुम्हारे डैड भी तुम्हारे जितने ही थे, बस तुमसे थोड़े से ज़्यादा बड़े होंगे। उन्होंने बहुत सारे कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करा था और वो हमेशा फर्स्ट प्राइज़ लेकर आते थे, फर्स्ट प्राइज़ से जीतते थे। डर्डल बोलती है लेकिन डैडी तो प्लेन उड़ाते हैं। डर्डल की मम्मी कहती है जब वो मेरे से मिले थे तो फिर उन्होंने अपना करियर चेंज कर लिया था अपनी फैमिली के लिए। और मैंने तो बस इतना कहा था कि मुझे लगता है कि पायलट बहुत ही ज़्यादा कूल होता है, तो फिर उन्होंने डिसाइड कर लिया कि उन्हें वो ही करना है। डर्डल बोलती है आप तो बहुत ही ज़्यादा औसम हो मम्मी, आप डैडी से सब कुछ करा लेती हो। उसकी मम्मी थोड़ा हंसते हुए कहती हैं अरे बेटा इसे पावर ऑफ लव कहा जाता है। डर्डल कहती है अब जबकि मेरे डैडी एक सुपर फाइटर हैं तो फिर वो बुरे लोगों को भी पीट सकते हैं ना। डर्डल की मम्मी कहती हैं ऑफकोर्स अगर कोई हमारी फैमिली को परेशान करेगा तो तुम्हारे डैडी पक्का उसे एक अच्छा सबक सिखाएंगे। और फिर कहानी प्रेजेंट में आ जाती है। डर्डल के डैड ने उसकी पसलियों में एक जोरदार किक दे मारी होती है कि खाने के बाद वो बंदा वहीं पे गिर जाता है और चिल्लाना शुरू कर देता है अरे मेरी पसली, you crazy old bastard, तेरे को क्या लगता है कि तू मेरे साथ ये करने के बाद यहाँ से बच के भाग पाएगा, तूने मिस्टेक कर दी है, मैं तेरे को बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और वो वहीं पे पड़ा डंडा पकड़ के उठा लेता है और कह रहा होता है डडल सिर्फ मेरी है। तभी डडल का डैड अपनी टांग को हवा में उठाता है और उसके कंधे पे वो जोर से वार करता है। वो चिल्लाने लगता है अरे मेरा आर्म, अरे मेरा आर्म। ये देखकर हमारे म्यूंग की फट जाती है बिल्कुल। और फिर हमें जिंगू का सीन दिखाया जाता है। हैंसंग भगते हुए आता है, कह रहा होता है जिंगू क्या तुम ठीक हो? और वो बंदा कह रहा होता है अरे जल्दी से यहाँ से निकल। ड्राइवर कहता है अरे इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा, चलो ऐसे ही भागना पड़ेगा अपन को। और वो दरवाज़ा खोल के जाने लगता है कि तभी चिंगू तेज़ी से आगे बढ़ता है और दरवाजे में लात मार के उसे वहीं फंसा देता है। वो दूसरा बंदा दरवाज़ा खोल के दूसरी साइड से भागने लगता है। हैंसंग देख लेता है तो वो फटाक से गाड़ी के ऊपर चढ़ के कूदते हुए उसके चेहरे पे एक जोरदार लात मारता है। दिखाया जाता है वो बंदा खांसते हुए उल्टी करना शुरू कर देता है। चिंगू उसके पास आता है, कॉलर से पकड़ता है, उसे उठा के गाड़ी पर ठोक देता है और गुस्से के साथ कहता है, जल्दी से चाबी निकाल। और फिर हमें अंदर का सीन दिखाया जाता है। डेडल के डैड से केक खाने के बाद वो बंदा नीचे पड़ा हुआ खांस रहा होता है, कह रहा होता है, stop it you crazy old bastard, मेरे को एंबुलेंस की ज़रूरत है, मैं डेडल नहीं दूंगा अभी भी। डेडल के डैड गुस्से के साथ उसमें जोर जोर से लाते मारना शुरू कर देते हैं। वो दर्द के मारे चिल्लाने लगता है, लेकिन डेडल के डैड बिल्कुल नहीं रुकते, वो उसमें मारते ही जाते हैं और कह रहे होते हैं, आखिर तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी प्यारी बेटे के ऊपर हाथ उठाने की। और वो बस मारते ही जाते हैं, मारते ही जाते हैं, भम भम की आवाज़ आ रही होती है। दिखाया जाता है डडल भी होश में आ जाती है और वो सामने की तरफ देखती है, कह रही होती है मॉम डैड आप, और साथ ही वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर देती है, इमोशनल हो जाती है डैडी को अपने सामने देखकर। उसका डैडी भी इमोशनल हो जाता है और मारधाड़ बंद करके अपने बेटी के पास भागने लगता है। कह रहा होता है हो माय गुडनेस, मेरी प्यारी बेटी, मैं तुम्हारा डैडी हूँ, तुम मेरे को पहचान तो पा रही हो ना। डडल की मम्मी कह रही होती है म्यूंग मेरी हेल्प करो, मेरे को अपनी बेटी के पास जाना है। तो म्यूंग भी उन्हें सहारा देते हुए चलवाने लगता है, जबकि डैड भागते हुए डडल के पास जाने लगते हैं और कह रहे होते हैं हो माय गॉड, मेरी मेरी बेचारी बेटी। डडल रोते हुए कह रही होती है डैडी जल्दी से मेरे को खोलो। डडल बहुत जोर जोर से रोए जा रही होती है, कह रही होती है डैडी आखिर आपको इतना टाइम क्यों लग गया, आप इतना ज़्यादा लेट क्यों हो गए। डैडी बोलता है I am so sorry बेटा, लेकिन डडल अभी भी रोना बंद नहीं करती, चिल्लाते हुए कहते हैं मुझे आपसे नफरत है डैडी, I hate you. उसका डैडी कहता है सॉरी बेटा, कहीं तुम्हें चोट तो नहीं लगी। डडल की मम्मी भी डडल के पास ही जाकर बैठ जाती हैं और उसे मारना शुरू कर देती हैं, कहते हैं you illegal बेवकूफ़, आगे तुम अपने साथ ऐसा कैसे होने दे सकती हो। ऐसे ही सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए मैंने तुमको मार्शल आर्ट सीखने के लिए दिया था, लेकिन तुमने क्या कर लिया। हाँ, और वो उसके सिर के ऊपर जोर से मारती जाती हैं। डैडी कहते हैं अरे हमारी बेटी को मारना बंद करो तुम भी यार, जबकि डडल तो अभी भी रोई जा रही होती है। और फिर हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है, जिंगू ने सभी लोगों को ठिकाने लगा दिया होता है और यहाँ पर पुलिस की गाड़ियाँ भी आ जाती हैं। और फिर हमें डबल से अंदर का सीन दिखाया जाता है। डडल की मम्मी कह रही होती है तुमने तो लगभग मेरे को हार्ट अटैक ही दे दिया था। डैडी बोल रहे होते हैं बेटा क्या तुम खड़ी हो सकती हो। डडल उदास होते हुए कहती है मम्मी मुझे भूख लग रही है। डडल की मम्मी गुस्सा हो जाती हैं, कह रही होती हैं इतना सब कुछ करने के बाद तुम्हें भूख लग रही है, you dummy, और उसे मारना शुरू कर देती हैं। डैडी कहता है अरे क्या कर रही हो, मत मारो उसको। डैडी कहता है अब जबकि तुम्हारे लिए चलना मुश्किल है तो मैं तुमको उठा लेता हूँ। और वो जैसे ही डडल को उठाने की कोशिश करते हैं उनकी कमर में मोच आ जाती है, कहने लगता है ओ नहीं मेरी बैक, लगता है कि मैंने खुद को कुछ ज़्यादा ही पुश कर दिया। म्यूंग कहता है अरे मैं उठा लेता हूँ, और वो फटाक से डडल के सामने झुक जाता है। डडल कहता है, डडल बोलती है तुम्हें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। म्यूंग कहता है अरे अब आ भी जाओ। डडल का डैड कह रहा होता है हनी मेरी कमर, अब मुझे क्या करना चाहिए। डडल की मम गुस्सा करते हुए कहती हैं इसलिए तो मैंने तुमसे बोल के रखा था कि रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, मत सुनो मेरी। डडल म्यूंग के ऊपर चढ़ जाती है। म्यूंग कहता है क्या तुम इंजर्ड हो, मेरे को काफ़ी राहत मिली तुम्हें सेफ देखकर, मैं तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गया था। और साथ ही वो डडल को उठा के खड़ा हो जाता है। डडल का डैड कह रहा होता है हनी लगता है कि मेरी कमर में वाकई में बहुत बड़ा झटका आ गया। डडल की मम्मी कहती हैं अपनी कमर के बारे में शिकायतें करना बंद करो। और फिर जिंगू भी यहाँ पर आ जाता है, लेकिन वो अंदर नहीं आता, बाहर से सब कुछ देख रहा होता है। और जिंगू बेचारे के सिर से खून भी निकल रहा होता है और वो चाबियाँ लेने में कामयाब रहा।
वो बस डडल को पीछे साइड से देखता है और डडल को देखने के बाद ही वो खुश हो जाता है इस तरह से और साथ ही वो मुड़ के जाने लगता है। हैंसन कह रहा होता है, क्या हुआ तुम्हें? क्या तुम बस यहाँ से ऐसे ही चले जाओगे डडल से बिना मिले? जिंग्यू कहता है, मैं तो बस उसको सुरक्षित देखना चाहता था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। और फिर जिंग्यू हैंसन के साथ चुपचाप वहाँ से निकल जाता है। और फिर दिखाया जाता है यहाँ पर पुलिस और एंबुलेंस दोनों पहुँच जाते हैं और सभी लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है और जो बुरी तरह से डैमेज था उसे स्टेशन पर उठाकर ले जा रहे होते हैं। और वो बंदा जैसे डडल के पापा को देखता है, चिल्लाते हुए कहता है, ये आदमी इसने मेरे को लगभग मारने की कोशिश की जान से। ये सुनते से डिटेक्टिव डडल के पापा की तरफ देखना शुरू कर देता है। डडल का पापा कह रहा होता है, आखिर बुरा आदमी किस बारे में बात कर रहा है, ये जो भी कर रहा है वो सच नहीं है डिटेक्टिव। आखिर मेरे जैसे एक मिडिल एज बंदे के अंदर इतनी स्ट्रेंथ कैसे हो सकती है? मैं तो बस खुद को प्रोटेक्ट कर रहा था क्योंकि इसके हाथ में वेपन था। और साथ ही वो अपने पैर पे लगी चोट दिखाने लगते हैं और बोलने लगते हैं, ये मेरे को उस वक्त लगा था जब ये मेरे ऊपर डंडा घुमा रहा था, मैंने बस सबको सेल्फ डिफेंस में करा। जबकि ये चोट देखकर म्यूंग साइड में खड़ा सोच रहा होता है, अरे अंकल को तो ये चोट कल लगी थी लिविंग हाउस में जब वो घूम रहे थे, टेबल से टकरा गए थे। यानी कि साफ साफ डडल का पापा यहाँ पर झूठ बोल रहा है, म्यूंग को पता है, लेकिन म्यूंग यहाँ पर कुछ नहीं कहता, चुप रहता है। ये सुनते से वो बंदा चिल्लाना शुरू कर देता है, कह रहा होता है ये आदमी झूठ बोल रहा है, सेल्फ डिफेंस का बकवास है, इसने बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव फोर्स का यूज़ करा था मेरे ऊपर। डिटेक्टिव उसकी पसलियों पे मारते हुए कहता है, शट अप you bastard, मैंने अब यहाँ पर पूरी रिपोर्ट तैयार कर ली है, तुमने एक नाबालिग को किडनैप करा था, उसे कैद करा और उसके साथ बहुत बुरी तरीके से व्यवहार करा, और साथ ही जब हमने तुमको वश में करने की कोशिश की, पकड़ने की कोशिश की, तब तुमने हथियारों का इस्तेमाल किया, उसने बहुत ज़्यादा फोर्स का यूज़ करा है, आखिर ये सेल्फ डिफेंस नहीं था तो क्या था? हाँ तुम एक नंबर के कचड़े हो, आज तो तुम लोग सब फिनिश हो चुके हो। और फिर साथ ही वो डिटेक्टिव एक पुलिस ऑफिसर से बात करना शुरू कर देता है कि तब यहाँ पर दूसरा पुलिस ऑफिसर आता है और कह रहा होता है वहाँ पर भी एक बंदा फ्रैक्चर है। तो ये सुनने के बाद वो बंदा जो स्टेशन से उसको ले जा रहा था वो उसको वहीं छोड़ देता है और उस, और उस पुलिस वाले के साथ दूसरे को देखने के लिए चला जाता है। यानी कि यहाँ पर अभी ये चश्मे वाला बंदा अकेला पड़ा हुआ है। ये देखने के बाद डडल के पापा उसके पास जाने लगते हैं। यूँ कह रहा होता है आखिर आप कहाँ जा रहे हो सर, लेकिन डडल के पापा उसको कोई जवाब नहीं देते, वो उसके पास पहुँच जाते हैं। वो बंदा भी घबराने लगता है डडल को, डडल के पापा को अपने इतना पास देख। और वो बंदा कहता है आगे तुम करना क्या चाहते हो, मेरे से दूर रहो, यहाँ पर मेरे को मारना भी मत। Hey sir I am sorry mister, please मेरे को मत मारना। डडल का डैड कहता है तुम्हें बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा होगा ना, काफ़ी टाइम हो चुका है, लेकिन मैं अभी भी इस फीलिंग को जानता हूँ, पक्का तुम्हारी कुछ पसलियाँ तो तोड़ दी होंगी मैंने। तुम बस कुछ महीनों के लिए अनकंफर्टेबल हो सकते हो, लेकिन एक बार सही इलाज मिलने पर तुम्हारी हड्डियाँ ठीक हो जाएंगी और घाव गायब हो जाएंगे। लेकिन ये जानने का कोई तरीका नहीं है कि मेरी बेटी को मिला मानसिक घाव कब भरेगा। अगर तुम में से कोई भी अपनी टूटी हुई हड्डी का मुझसे बदला लेने के इरादे से दोबारा आता है या तुम लोग मेरे परिवार के आसपास आने की कोशिश करते हो तो ये बात ध्यान से सोच लेना, मैंने तुम सभी लोगों के चेहरे अच्छे से याद कर लिए हैं। अगर तुमने कभी भी मेरे परिवार के पास अपना एक बाल भी दिखाया तो मैं तुम्हारी पसलियों को नहीं बल्कि तुम्हारी रीढ़ की हड्डी को दो भागों में तोड़ दूंगा, इसलिए कोई भी गलती मत करना वरना मैं तुम्हें क्रिपल बना दूंगा। यह सुनने के बाद उस बंदे के पसीने छूटना शुरू हो जाते हैं। वो कहता है ठीक है सर। डडल का पापा जाने लगता है और कह रहा होता है सेटलमेंट मनी के बारे में तो सोचना भी मत, और चला जाता है अपनी वाइफ के पास और कह रहा होता है नहीं चलो घर चलते हैं। और फिर हमें डिटेक्टिव ली को दिखाया जाता है जिसने सॉन्ग चिंग्यू को कॉल कर दिया होता है। वो पूछ रहा होता है चिंग्यू आखिर तुम कहाँ पर हो, आगे तुम ऐसे क्यों चले गए? क्या लेकिन तुमने तो यहाँ पर हमारी सबसे बड़ी हेल्प करी है, आगे तुम ऐसे कैसे जा सकते हो? जिंग्यू कहता है इट्स ऑल राइट, मैं ठीक हूँ और डर्डल भी अब सेफ है और तुम लोग भी वहाँ पर हो। डिटेक्टिव ली कहता है अरे हाँ, कल जब तुम्हारे पास थोड़ा टाइम हो तो पुलिस स्टेशन आ जाना ताकि मैं तुमसे तुम्हारी गवाही ले सकूँ और आज के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। जिंग्यू कहता है मुझे भी तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहिए, इतनी मेहनत करने के लिए आपका धन्यवाद, मैं ज़रूर से तुम्हें कल फ़ोन करूँगा। हैंसन कहता है जिंग्यू क्या तुम श्योर हो कि वहाँ से बस ऐसे चले जाना एकदम ठीक होगा? और वैसे क्या तुमको सचमुच डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है? कम से कम मेरे वर्क प्लेस पर मेरे को तुमको थोड़ी फर्स्ट एड किट दे देने देना। जिंग्यू कहता है मैं ठीक हूँ और डडल के पेरेंट्स भी वहाँ पर आ गए थे, इसलिए मेरे लिए चिंता करने की अब कोई बात नहीं। हैंसन कहता है तुम वहाँ पर बेहद ही औसम थे, तुम्हें इस तरह से इधर उधर उड़ते देखकर मुझे लगा कि जैसे मैं कोई मूवी देख रहा हूँ। जिंग्यू कहता है कि वाकई में वो पहले मेरा दिमाग थोड़ा सही नहीं था। हैंसन कहता है डेट्स राइट, तुम बहुत ज़्यादा गुस्सा थे और काम में बिजी थे, मैं तुम्हें ब्लेम नहीं दे सकता। जिंग्यू कहता है मुझे वाकई में डडल के लिए बहुत ज़्यादा बुरा फील हो रहा था, मैं जानता हूँ कि ये सच नहीं है, लेकिन ये सब कुछ ऐसा फील हो रहा था जैसे कि ये सारी मेरी गलती है, लेकिन अब मेरे को काफ़ी ज़्यादा राहत मिली कि अब वो एकदम सेफ है। अरे हाँ, मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ है, वो यहीं मेरे बैग में रखा था। और फिर साथ ही वो लंच का डब्बा निकाल लेता है और बता रहा होता है ये एक लंच बॉक्स है और जुंग ने मुझसे कहा कि मैं इसे तुमको दे दूँ और उसने कहा है कि उसने इस लंच बॉक्स को ऐसा बनाया है जिसमें तुम्हारी शक्ल दिखेगी। ये सुनते से हैंसंग थोड़ा वेट से हंसते हंसते हुए कहता है कि उसने बनाया। और फिर दिखाया जाता है हैंसंग होता है अपने काम पर, उसका दोस्त कह रहा होता है ये क्या है, एक लंच बॉक्स। हैंसंग कहता है ये मेरा नहीं है, मैं इसे अपने साथ लेकर नहीं आया, बल्कि किसने मेरे लिए बना के दिया है। ये सुनते से वो कहने लगता है तो आखिरी बंदा है कौन, क्या ये वही लड़की है जो कि कभी कभार तुमको चुपके से झाँकती रहती है, और ये क्या है एक लंच बॉक्स का, इसके अंदर उसका कहीं प्यार तो नहीं या फिर ऐसे कुछ। हैंसंग हंसते हुए कहता है वैसे मैं उसके मेरे लिए किए गए वर्क को अप्रिशिएट करता हूँ और उसने कहा था कि ये बिल्कुल मेरे फेस जैसा दिखेगा, पर जैसे वो खोल के देखता है तो यहाँ पर पूरा खाना बिगड़ चुका रहता है, इसकी वजह से उसका चेहरा भी बिगड़ गया होता है और वो बेहद ही अजीब दिख रहा होता है। ये देखने के बाद वो लंच डबल से बंद कर देता है। उसका दोस्त कह रहा होता है ये तो काफ़ी बुरा है। हैंसंग भी कहता है हाँ मैं तुम्हारी बात से एग्री करता हूँ। और फिर इसके बाद अपन को चिंगू का सीन दिखाया जाता है। चिंगू कार सफाई कर रहा होता है कि तभी उसके शोल्डर में दर्द होना शुरू हो जाता है। हैंसंग कहता है तुम्हारे शोल्डर में दर्द हो रहा है ना डूड, तुम्हें यहाँ पर इस तरह से हर किसी फाइट में इन्वॉल्व नहीं हो जाना चाहिए, आगे किसने करा तुम्हें ऐसा दिया है। चिंगू कह रहा होता है अरे नहीं ये ठीक है, मैं कल हॉस्पिटल गया था और उन लोगों ने कहा कि ये कोई बड़ी बात नहीं। तभी हुआंग खुश हो जाता है, कह रहा होता है हॉली क्रैप जरा देखो तो यहाँ पर कौन आया है, पीछे देखो वो तो डर्डल है। और साथ ही वो डर्डल को आवाज़ लगाने लगता है। डर्डल चिंगू भी पीछे मुड़ के देखता है तो डर्डल चुपचाप से कोने में खड़ी हुई रहती है और वो अपने साथ लंच बॉक्स लेकर भी आई है। चिंगू उसको देख के खुश हो जाता है और फिर दिखाया जाता है डर्डल उसके साथ बैठ के बातें करने लगती है। डर्डल कहने लगती है मैंने सुना कि तुम भी वहाँ पर थे, आगे तुम बिना कुछ कहे ऐसे क्यों चले गए? मैंने अपने मॉम डैड और म्यूंग से भी सुना तुमने मेरे को ढूंढने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी थी। चिंगू कहता है वेल मैं ज़्यादा तो नहीं जानता, लेकिन म्यूंग ने भी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी थी और उसमें से भी ज़्यादा वो ही था जिसने उस स्टील डोर को ओपन करा था। और मुझे जस्ट अभी रियलाइज़ हुआ ऑलरेडी तीन दिन बीत चुके हैं और अब तुम पहले से काफ़ी बेटर हो गई हो। डडल कहती है आखिर से तुम्हारा क्या मतलब, कुछ हेड से मुझे कुछ नहीं होने वाला, ये कोई बड़ी बात नहीं। कि तभी डडल एकदम चौंक जाती है। यहाँ पर एक कस्टमर आ जाता है, बिल्कुल सेम वही वाली गाड़ी गाड़ी के साथ मॉडल सेम होता है। तो डडल पैनिक करना शुरू कर देता है, जिंगू नोटिस कर लेता है और साथ ही गाड़ी की तरफ देखते हुए कहता है अरे ये तो वही सेम सेंटोमो वाला मॉडल है। और फिर साथ ही वो फटाक से गाड़ी के ओनर के पास पहुंच जाता है, कह रहा होता है हाय सर, आप तो उसी नूडल प्लेस के ओनर होना जो कि उस स्ट्रीट पर लगती है। और वो ओनर हंसते हुए कहता है अरे क्या मैं तुमको याद हूँ? और वो कहता है मैं कल देहात में था और अब मेरी कार ख़राब हो गई है, मैं जितना हो सके कार को खुद ही धोने की कोशिश करता हूँ, लेकिन मैं आज काम पर हूँ, क्या तुम जानते हो मैं सिर्फ दस रुपये में बाहर धुलाई करवाना पसंद करता हूँ। जिंगू कहता है sir I am really really sorry, मेरे को सचमुच काफ़ी खेद है, लेकिन यहाँ पर सिचुएशन थोड़ी अजीब है, तो क्या आप थोड़ी देर बाद आ सकते हो? मैं अपने बॉस से आपके कार को आपके रेस्टोरेंट में ले जाने के लिए कहूँगा और फिर हम उसे धोकर आपके लिए डबल से पार कर देंगे और इसके बदले मैं इंटीरियर को साफ़ कर दूंगा और फ्री में बैग्स भी कर दूंगा अगर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ये सुनते से वो कस्टमर खुश हो जाता है, कह रहा होता है कि सचमुच ये तो सुनने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और फिर साथ ही वो खुश होते हुए अपनी गाड़ी को लेकर वहाँ से चला जाता है। डेडल उस गाड़ी को जाते हुए देखती है और बहुत ही घबराई हुई सी रहती है। जिंगू उसके पास आके खड़ा हो जाता है और साथ ही उसके सामने झुके वहीं बैठ जाता है, उसके कंधे के ऊपर हाथ रखता है और कह रहा होता है तुम बहुत जल्दी ठीक हो जाओगी। डडल ये सुनते से रोना शुरू कर देती है और जिंगू के गले लग जाती है, कह रही होती है तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जिंगू। और बस गाइस इस एपिसोड के लिए इतना ही है, बाकी की स्टोरी आप लोग नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।